Good morning everyone. आज हम बात करेंगे जीटीओ के एक टेस्ट की, that is Group Discussion। और इसमें एक जो बड़ा मुद्दा है, हम उस मुद्दे पर स्पेसिफिकली बात करेंगे। मुद्दा क्या है? बहुत सारे कैंडिडेट्स कहते हैं कि सर मैंने पार्टिसिपेट किया था, मैंने बोला था, सब कुछ किया था, उसके बाद भी कहाँ दिक्कत आई। या Group Discussion में वो बोलते हैं, रादर सबसे ज़्यादा बोलने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसके बाद भी वो पसंद नहीं आते हैं। ऐसा अक्सर होता क्यों है? जब इंसान के दिमाग में हड़बड़ाहट होती है तो वो ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा जोर लगाता है। ज़रूरत से ज़्यादा जब आप जोर लगाते हैं तो वो समझ में आता है किसी को भी, स्पेशली असेसर को। ये ज़रूरत से ज़्यादा जोर लगाने की क्या आवश्यकता है, क्यों ऐसा कर रहे हैं लोग? तो फिर एक साइकोलॉजी में टर्म होती है scarcity mentality. What is scarcity mentality? जब किसी इंसान को ऐसा लगता है कि मेरे हाथ से सब छूट रहा है, सब खत्म हो जाएगा, मुझे मौका नहीं मिलेगा, जब ऐसी चीज़ें आती हैं तो वो अभाव जब उसके दिमाग में आने लग जाता है तो वो ज़रूरत से ज़्यादा प्रयास करता है। रादर ग्रुप में जो ज़रूरत से ज़्यादा बोलते हैं वो लोग स्कार्सिटी मेंटालिटी के साथ जीने वाले लोग होते हैं। इसके विपरीत एक और मेंटालिटी होती है जिसको हम कहते हैं अबंडेंस मेंटालिटी। अबंडेंस मेंटालिटी वाले लोग धैर्य के साथ काम करते हैं। 10 मिनट का टाइम है, बहुत हड़बड़ाहट नहीं दिखाते हैं, अपनी बात को मजबूती से रखते हैं, फैक्टफुल बात करते हैं और वो जो पेशेंस है वो उनके काम में झलकता है। तो मेजरली जब Group Discussion होता है तो कैंडिडेट्स की हड़बड़ाहट उनके अगेंस्ट चली जाती है, तो वो हड़बड़ाहट ना डाला करें। दूसरी चीज़ आती है इसके अंदर कि बहुत सारे कैंडिडेट इसमें कॉम्पिटिट करने की कोशिश करते हैं। ये कंपटीशन क्यों होता है? There are three kinds of stress you are carrying in a group work. जब आप ग्रुप में काम करते हैं तो आप तीन स्ट्रेस से निकलते हैं। पहला स्ट्रेस होता है इंटरनल स्ट्रेस। इंटरनल स्ट्रेस मतलब ग्रुप के जो इंटरनल डिफरेंसेस होते हैं, कोई एक पर्टिकुलर चेस्ट नंबर किसी दूसरे चेस्ट नंबर से सहमत नहीं होता है, वो जो इंटरनल डिफरेंसेस आपके आ रहे हैं इसको कहते हैं इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट या internal stress of the group.
दूसरा होता है एक्सटर्नल स्ट्रेस। एक्सटर्नल स्ट्रेस क्या होता है? Presence of GTO itself is a external stress, क्योंकि हर कैंडिडेट को एक दिमाग में चीज़ चलती रहती है कि जीटीओ मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा, मेरे असेसमेंट में क्या लिख रहा होगा, क्या मैं आगे जा पाऊंगा, क्या मेरी ये बात पसंद आई है जीटीओ को या नहीं आई है, कहीं ये मेरी बात जीटीओ को ख़राब ना लगी हो, क्या वो मुझे नोटिस कर रहा होगा। जब ये सब चीज़ें आपके दिमाग में आती हैं, और ये स्वाभाविक है कि ये आती हैं सभी के दिमाग में, तो ये है आपका एक्सटर्नल स्ट्रेस। इसके बाद तीसरा स्ट्रेस आपके दिमाग में चलता है, that is called intrapsychic stress. अब ये इंट्रासाइकिक स्ट्रेस क्या है? जब भी आप ग्रुप में काम करते हैं और कोई रिजल्ट तय किया जाना होता है उस वर्क के आधार पर, तो हर व्यक्ति अपने आप को सबसे बेहतर दिखाने की कोशिश करता है। हर व्यक्ति के दिमाग में एक चीज़ चलती है कि मेरा काम सबसे बेहतर नज़र आए असेसर को। जो ये सबसे बेहतर बनने की जो प्रक्रिया है, इसी को कहते हैं इंट्रासाइकिक स्ट्रेस। अब जब इंट्रासाइकिक स्ट्रेस के अंदर कोई आएगा तो जायज़ बात है वो कॉम्पिटिट करना शुरू करेगा, जबकि जीटीओ का इंटरेस्ट कॉम्पिटिट करने वाले यंगस्टर्स में बिल्कुल नहीं होता है। There is nothing like competition, it is all about contribution of a youngster. तो आप अगर अबंडेंस मेंटालिटी के साथ काम कर रहे हैं और इन तीनों स्ट्रेस के बाहर काम करने की कोशिश करते हैं, एंजॉय your work. अगर आप इन तीनों में से कोई भी स्ट्रेस कैरी करेंगे तो वो आराम से असेसमेंट में दिखाई देता है असेसर को। मेरा एक व्यक्तिगत सुझाव ये है कि स्ट्रेस में ना रह करके अपने काम को एंजॉय करिए, बातचीत को एंजॉय करिए और खुले मन से अपनी बात रखिए, धैर्य के साथ, हड़बड़ाइए मत। अगर इतना करेंगे तो Group Discussion में जो बातचीत आप कर रहे हैं उसका प्रेजेंटेशन अलग दिखाई देगा और आपके लिए चांसेस बेहतर होते हैं। अब इसकी ट्रेनिंग प्रोग्राम के लिए क्या कर सकते हो? जायज बात है, look towards Prayagraj, Major Kalshi classes, जहां पर मैं हूं आपके साथ, मेरे साथ और बहुत सारे असेसर्स हैं। रोज Group Discussion की प्रैक्टिस होती है, लेक्चरेट की प्रैक्टिस होती है और आपकी छोटी-छोटी कमियों पर रोज काम किया जाता है। ये काम नब्बे दिन तक लगातार होता है और सुधार भी होता है। बिल्कुल देर ना करें, जल्दी से जल्दी एडमिशन्स करा करके ऑफलाइन या ऑनलाइन आप किसी भी प्रकार से जुड़ सकते हैं। Wish you very good luck, stay fit, stay healthy.